Welcome to BPSC Maker. दोस्तों, आज है 31 मार्च 2022 और 31 मार्च 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे उन सभी प्रश्नों को विश्लेषण सहित मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ध्यान दीजिएगा, 2022 में बिहार में आयोजित होने वाले आगामी आपके सारे प्रतियोगी परीक्षा के दृष्टिकोण से इस श्रृंखला के सारे वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। डेली बेसिस पर यहाँ पर आप करंट अफेयर्स की तैयारी बेहतर तरीके से कर सकते हैं। हम यहाँ पर चलेंगे पिछले वीडियो के प्रश्न पे, जो प्रश्न हमने आपको पिछले वीडियो में पूछा था। तो पिछले वीडियो का हमारा प्रश्न था कि हाल ही में बिहार दिवस पर किस व्यक्ति को कर्म कौशल सम्मान से सम्मानित किया गया। इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी हमने आपको दिया था और आपको बताया था इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अर्थात चुनचुन कुमार। डिटेल जानकारी आपको यहाँ से दी गई थी। एक चीज ध्यान रखिए, बिहार के प्रतियोगी परीक्षा के लिए जो बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का पीडीएफ लॉन्च हुआ है, आप इस पीडीएफ को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं और साथ साथ इसका बुक भी मार्केट में लॉन्च है तो मार्केट से भी इस बुक को आप बाय कर सकते हैं। साथ साथ फ्लिपकार्ट अमेजन पर भी ये आपको उपलब्ध मिलेगा, वहाँ से भी आप इसे परचेज कर सकते हैं। यहाँ पे हमने चर्चा की बिहार दिवस की। आपको ध्यान रखना है इस वर्ष 2022 में 110वां बिहार दिवस मनाया गया। हम चलेंगे आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे जाने से पहले आपको बता दूं कि 31 मार्च 2022 को टेलीग्राम पर पेड ग्रुप निष्क्रिय हो जाएगा। ये जानकारी हमने आपको कल दिया था। जो 14 जनवरी 2021 को जो पेड ग्रुप टेलीग्राम पर शुरू हुआ था ये आज समाप्त हो रहा है। नया सेशन जो स्टार्ट होगा टेलीग्राम चैनल पर या फिर कह सकते हैं BPSC Maker App पर, ये आज से स्टार्ट हो जाएगा। तो जो लोग भी इसे ज्वाइन करने के इच्छुक हैं प्ले स्टोर से BPSC Maker App को डाउनलोड कीजिए और वहाँ से आप तमाम मटेरियल, खास करके करंट अफेयर्स जो हमारे सीरीज के अंतर्गत आते हैं और भी जो हमारे मटेरियल मिलते हैं आपको, वो तमाम चीज़ों के लिए आप BPSC Maker App को डाउनलोड कर सकते हैं। खैर, इन सब बातों की चर्चा हम वीडियो के लास्ट में करेंगे। यहाँ पर हम बढ़ते हैं आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। आज के इस वीडियो का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में बिहार में कितने तत्वों का खनन शुरू किए जाने की घोषणा की गई है। यह घोषणा भी हाल ही में हुई और इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पांच नए तत्वों की कह सकते हैं खनन करने की घोषणा भी हाल ही में की गई है। इस प्रश्न के बारे में आपको विस्तार से बता दूं कि हाल ही में यह घोषणा की गई कि बिहार में सोना, निकेल, क्रोमियम, पोटास और कोयला इन पांच तत्वों का खनन शुरू किया जाएगा। ये आप यहाँ से ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो कि आपको ध्यान रखना एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इसी से संबंधित एक पॉइंट है जो कि हमने यहाँ पर आगे लिखा है। हमारा अगला पॉइंट है कि हाल ही में बिहार में करीब चौवालीस फीसदी सोना जमुई जिले में मिलने की संभावना जताई गई है। इसके भी हाल ही में पुष्टि की गई थी और इसकी डिटेल जानकारी हमने आपको प्रोवाइड किया था। पूरे भारत में जितना भी स्वर्ण खदान है उनमें से चौवालीस फीसदी जो हिस्सा है केवल और केवल जमुई में है। ऐसी पुष्टि अभी हाल ही में किया गया था केंद्र सरकार के द्वारा। यहाँ पर इसमें हमने अगले पॉइंट में लिखा इसके तहत जमुई में सोना, औरंगाबाद में निकेल और क्रोमियम, गया में पोटास और भागलपुर में कोयला का खनन शुरू किया जाएगा, जो घोषणा भी हाल ही में हुई है और इससे लोगों को रोजगार मिलेगा और सरकार के राजस्व में भी बढ़ोतरी होगी। तो ये सारी जानकारी आपको ध्यान रखना है। पांच तत्वों के खनन को शुरू करने की घोषणा भी हाल ही में की गई है। नेक्स्ट होगा हमारा दूसरा प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में five colonial novelist of twenty century नामक पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसके लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इस प्रश्न का सही उत्तर है डॉक्टर मोहम्मद एजाज आलम।
अर्थात ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको बता दूं कि हाल ही में डॉक्टर मोहम्मद एजाज आलम द्वारा लिखित पुस्तक five colonial novelist of twenty century का विमोचन हुआ है। आप ध्यान रखें इस पुस्तक का नाम क्या है, five colonial novelist of twenty century, जिसके लेखक हैं डॉक्टर मोहम्मद एजाज। अब यहाँ पर हमने दो पॉइंट में जो जानकारी लिखा है इसकी जानकारी हमने आपको प्रीवियस वीडियो में दिया था और दोनों के दोनों अति महत्वपूर्ण है। हमारा अगला पॉइंट है कि हाल ही में मधुबनी बिहार के डॉक्टर विनय कारक को फख्र ए हिंद सम्मान से सम्मानित किया गया और साथ साथ बिहार के उदय प्रताप को उत्कृष्टता सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया है। ये बिहार दिवस के अवसर पर इस सम्मान से इन्हें सम्मानित किया गया। इस तरह की चीज़ों का आपको ध्यान रखना। यहाँ पर इस सीरीज के अंतर्गत आपको डबल फायदा होता है, एक तो आप करंट अफेयर्स को बेहतर तरीके से पढ़ते हैं और साथ साथ यहाँ पर आपका रिविजन भी जारी रहता है। जो चीज़ें यहाँ पर एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होते हैं वो मैं आपको बार बार बताता हूँ ताकि आप ये लंबे समय तक याद रख सकें। इस चीज़ को यहाँ से आपको ध्यान रखना है और तमाम चीज़ों का आपको नोट भी जरूर तैयार करना है। और जो लोग नोट नहीं तैयार कर सकते हैं, BPSC Maker App पर यह सुविधा उपलब्ध है, आप वहां पर जाकर के ये सारे पीडीएफ को या फिर कह सकते हैं ये सारे नोट्स को डेली बेसिस पर प्राप्त कर सकते हैं। और इसके अतिरिक्त सड़सठवीं बीपीएससी, बीपीएससी सीडीपीओ आदि एग्जाम के लिए जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज चल रहा है, ये 50 प्रैक्टिस सेट का एक श्रृंखला है। आप इसको भी ज्वाइन करके अपनी तैयारी का सही तरीके से घर बैठे आंकलन कर पाएंगे कि आगामी एग्जाम को देखते हुए आपकी तैयारी किस स्तर की है। तो ये फैसला आपके हाथ में, कैसे आपको इसे ज्वाइन करना है और कब आपको ज्वाइन करना है। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज की इस वीडियो के तीसरे प्रश्न पे। ये तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में आयुष पद्धति को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने बिहार में कितने Ayush health and wellness centre खोलने की घोषणा की है। ये घोषणा भी हाल ही में भी और इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 700 केंद्र खोले जाने की घोषणा अभी हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा किया जाएगा। ये 700 केंद्र बिहार में खोले जाएंगे। आपको बता दूं कि बिहार में आयुर्वेद, होम्योपैथी और यूनानी चिकित्सा, चिकित्सा पद्धति की ओर लोगों के बढ़ते रुझान को देखते हुए बिहार में 700 नए Ayush health and wellness centre खोलने की घोषणा केंद्र सरकार द्वारा की गई है। ये आप यहाँ पर ध्यान रखें, कुल मिलाकर 700 सेंटर खोले जाएंगे। जबकि यहाँ पर अगर हम पूरे भारत की बात करें तो उससे संबंधित हमने अगला पॉइंट लिखा है कि आयुष मंत्रालय के निर्देश पर देश भर में 11,500 Ayush health and wellness centre का निर्माण होना है। और ऐसे में आपको ये ध्यान रखना है, इसके तहत बिहार में 700 सेंटर खुलेंगे। पूरे भारत की अगर बात किया जाए तो 11,500 सेंटर पूरे भारत में खोले जाएंगे। जबकि बिहार राज्य के दृष्टिकोण से देखें तो केवल 700 सेंटर या फिर कह सकते हैं कुल 700 सेंटर यहाँ पर खोले जाएंगे, ऐसी घोषणा भी हाल ही में किया गया है। नेक्स्ट होगा हमारा चौथा प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने या फिर कह सकते हैं किस राज्य के मदरसों में राष्ट्रगान अनिवार्य कर दिया गया है। ये अभी हाल ही का न्यूज है और ये काफी ज्यादा चर्चे में है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उत्तर प्रदेश। आपको बता दूं कि हाल ही में उत्तर प्रदेश मदरसा शिक्षा परिषद ने प्रदेश के सभी मदरसों में राष्ट्रगान अनिवार्य कर दिया है। इसके तहत यहाँ पे हमने आगे लिखा कि 11 मई से शुरू होने वाले नए शिक्षण सत्र में कक्षाएं प्रारंभ होने से पहले अन्य दुआओं के साथ राष्ट्रगान भी अनिवार्य होगा। तो ये घोषणा भी हाल ही में कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं ये जो लागू होगा ये उत्तर प्रदेश में ये लागू होगा, उत्तर प्रदेश के सभी मदरसों में। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उत्तर प्रदेश।
अब यहाँ पर एक पॉइंट ध्यान रखिए, अभी हाल ही में योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के लगातार दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं। नेक्स्ट होगा हमारा पांचवां प्रश्न। ये पांचवां प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा समान नागरिकता संहिता को लागू करने का संकल्प लिया गया है? सही उत्तर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उत्तराखंड। यह प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, इस प्रश्न को आप इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में रख सकते हैं। आपको बता दूं कि हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने राज्य में समान नागरिकता संहिता लागू करने का संकल्प लिया है। उत्तराखंड की यहाँ पे बात है तो कुछ पॉइंट और भी है कि उत्तराखंड के बारहवें मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सरकार द्वारा यह कदम उठाया गया। उत्तराखंड के बारहवें मुख्यमंत्री जो पुष्कर सिंह धामी, अभी हाल ही में इन्होंने शपथ ग्रहण किया है उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री के तौर पर, जो कि आपको ये ध्यान रखना है, ये बारहवें मुख्यमंत्री हैं उत्तराखंड के। राज्य सरकार के इस पहल से क्या फायदा होगी, क्या मतलब इसका उद्देश्य है, ये अगला पॉइंट आप देख के समझ पाएंगे। तो इसमें राज्य यानी कि उत्तराखंड में सामाजिक समरसता बढ़ेगी, लैंगिक कह सकते हैं न्याय को बढ़ावा मिलेगा और साथ साथ महिला सशक्तिकरण को शक्ति मिलेगी। और यहाँ पर एक पॉइंट यह भी है कि इससे पहले गोवा ने भी समान नागरिकता संहिता लागू कर देश में एक उदाहरण पेश किया है, तो ये भी आपको ध्यान रखना, इससे पहले उत्तराखंड से पहले गोवा में कह सकते हैं ये नागरिक संहिता लागू कर दिया गया था। नेक्स्ट होगा हमारा यहाँ पर छठा प्रश्न। यह प्रश्न के हाल ही में यूएन द्वारा भारत की विकास दर का अनुमान घटाकर कितना प्रतिशत कर दिया गया है? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, ये घटाकर अभी किया गया चार दशमलव छह प्रतिशत, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने साल 2022 के लिए भारत की वृद्धि दर के अनुमान को 6.7% से घटा करके 4.6% कर दिया है। आपको ध्यान रखना है 4.6% इस प्रश्न का राइट आंसर है। अब यहाँ पर एक ध्यान रखिए इसे घटाने का क्या कारण है, तो इस वाले पॉइंट पे हमने लिखा कि वैश्विक संस्था यानी कि यूएन ने इसके लिए रूस यूक्रेन युद्ध के चलते बढ़ती ऊर्जा की कीमतों और महंगाई को जिम्मेदार ठहराया है, जिस वजह से कह सकते हैं ये विकास दर के अनुमान को घटाया गया है और घटा के 4.6% किया गया है। वहीं पर अगर हम दुनिया भर की बात करें तो दुनिया भर के आर्थिक विकास के अनुमान को कह सकते हैं 3.6% से घटा करके 2.6% कह सकते हैं 2.6% किया है। तो यहाँ से आप ये ध्यान रखें भारत के दृष्टिकोण से अगर हम इसे देखें तो 6.7 से घटा करके 4.6 किया गया, जबकि आपको ध्यान रखना पूरे विश्व की अगर बात किया जाए तो दुनिया भर में 3.6% से घटाकर ये 2.6% किया गया। दोनों आंकड़े यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे हमारा अगला होगा सातवां प्रश्न। यह प्रश्न के हाल ही में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में स्वराज बजट पेश किया जाएगा? इसका राइट आंसर होगा दिल्ली, अर्थात ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। दिल्ली सरकार के द्वारा यह घोषणा की गई है। आपको बता दूं कि हाल ही में दिल्ली सरकार द्वारा स्वराज बजट पेश किए जाने की घोषणा की गई, जो कि वर्ष 2022-23 के लिए अनुमानित बजट होगा। और यहाँ पर आपको यह ध्यान रखना है वर्तमान में दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, जबकि अगले पॉइंट में हमने ये लिखा कि दिल्ली के उप मुख्यमंत्री व वित्त मंत्री मनीष सिसोदिया द्वारा दिल्ली विधानसभा में बजट सत्र के या फिर बजट सदन के पटल पर यह रखा जाएगा और इस बजट में मुख्य रूप से जनता की राय दिखाई जाएगी, यह भी आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हमने एक पॉइंट लिखा है जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। अगर हम बात करें 2022-23 से पहले, तो इससे पहले 2018 में पर्यावरण पर फोकस करते हुए दिल्ली सरकार ने ग्रीन बजट पेश किया था, जबकि पिछली बार देशभक्ति बजट पेश किया गया था, यानी कि 2021 की बात किया जाए तो देशभक्ति बजट पेश किया गया था। लेकिन इस वर्ष जो 2022-23 वित्तीय वर्ष के लिए जो बजट पेश किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, स्वराज बजट पेश किया जाएगा। नेक्स्ट होगा हमारा आठवां प्रश्न। ये प्रश्न के हाल ही में एशिया का पहला पर्वतारोहण डिप्लोमा कोर्स कहाँ संपन्न हुआ है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नेहरू पर्वतारोहण संस्थान, जिसे कि शॉर्ट में नीम भी कहा जाता है।
आपको इस प्रश्न पर बता दूं कि हाल ही में नेहरू पर्वतारोहण संस्थान में एशिया का पहला पर्वतारोहण डिप्लोमा कोर्स संपन्न हुआ है या फिर समाप्त हुआ है। और यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना, यह भारत ही नहीं बल्कि एशिया में पहला अवसर है जब पर्वतारोहण को एक विषय के रूप में डिप्लोमा की उपाधि प्रदान करने की मान्यता मिली है। ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। हम यहाँ पे अगर बात करें नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की तो आपको ध्यान रखना नेहरू पर्वतारोहण संस्थान अर्थात निम उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में स्थित है। तो ये पॉइंट भी आपको नोट करना है। हम चलेंगे आज की इस वीडियो की आठवें नौवें प्रश्न पे। ये नवा प्रश्न कि हाल ही में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना को कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है, यानी कि इसकी अवधि को कब तक के लिए विस्तारित किया गया है। और राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात सितंबर 2022 तक के लिए कह सकते हैं इसे बढ़ाया गया है। आपको बता दूं कि बढ़ती महंगाई के बीच गरीबों के लिए केंद्र सरकार द्वारा गरीब कल्याण या फिर कह सकते हैं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना को सितंबर 2022 तक बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। यह निर्णय अभी हाल ही में लिया गया है, जिस वजह से यह भी चर्चे में है। तो आपको ध्यान रखना इसे बढ़ाकर किया गया है सितंबर 2022। अब आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना जिसके तहत अब इस साल सितंबर तक कह सकते हैं 80 करोड़ आबादी को मुफ्त में राशन दिया जाएगा। आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना है कोरोना महामारी के दौरान अप्रैल 2022 में इस योजना को शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य क्या है ये भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो इसका उद्देश्य था कि महामारी के दौरान गरीबों के लिए भोजन सुनिश्चित करना, जो कि इसकी शुरुआत की गई थी अप्रैल 2022 में माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। ये भी चीजें यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट होगा हमारा दसवां प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में रक्षा मंत्रालय द्वारा कितने नए सैनिक स्कूलों की स्थापना को मंजूरी दी गई है। बहुत ये प्रश्न चर्चे में है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। कुल मिलाकर 21 कर सकते हैं सैनिक स्कूलों की स्थापना को मंजूरी अभी हाल ही में रक्षा मंत्रालय के द्वारा दिया गया। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। आपको बता दूं कि हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने 26 मार्च 2022 को 21 नए सैनिक स्कूलों की स्थापना की मंजूरी दी है। और आपको यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि स्कूल पार्टनरशिप बोर्ड में देश भर में 100 नए सैनिक स्कूल स्थापित करने के सरकार की पहल के शुरुआती चरण में ये स्थापित किए जाएंगे। यानी कि 100 जो सैनिक स्कूल स्थापित किए जाने की मतलब कह सकते हैं यहाँ पर एक लक्ष्य लिया गया था, इसी के तहत यहाँ पर 21 जो नए सैनिक स्कूल होंगे ये शुरुआती चरण में कह सकते हैं ये स्थापित किए जाएंगे। और यहाँ पर आपको यह ध्यान रखना यह निजी क्षेत्र को सरकार के साथ कार्य करने का अवसर भी प्रदान करता है। अर्थात इस सैनिक स्कूल का जो निर्माण होगा इसी संबंधित ये पॉइंट लिखा गया है, निजी क्षेत्र को सरकार के साथ कार्य करने का भी अवसर प्रदान करता है या फिर प्रदान करेगा। तो ये जुड़ी हुई जानकारी आपको नोट करना है। नेक्स्ट होगा ग्यारहवां प्रश्न। यह प्रश्न के हाल ही में भारत ने किस देश के साथ शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए अभी जो समझौता किया गया भारत द्वारा, ये आपको ध्यान रखना मालदीव के साथ ये समझौता किया गया है। आपको बता दूं कि हाल ही में 26 मार्च 2022 को भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर और मालदीव के विदेश मंत्री अब्दुल्ला ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। और यह भारत के राष्ट्रीय ज्ञान नेटवर्क और मालदीव के उच्च शिक्षा नेटवर्क के बीच संपर्क का मार्ग प्रशस्त करता है, जो कि दोनों दोनों देशों के बीच अभी हाल ही में यह समझौता और यह समझौता शिक्षा के क्षेत्र में हुआ है। तो आपको ध्यान रखना मालदीव इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। और फिर अगला है बारहवां प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में विश्व स्तर पर अर्थ आवर 2022 किस दिन मनाया गया? आपको यहाँ पर ध्यान रखना अर्थ आवर डे 2022 में ये किस दिन मनाया गया, ये प्रश्न पूछा गया है। राइट आंसर होगा 26 मार्च। आपको ध्यान रखना प्रत्येक वर्ष मार्च के अंतिम सप्ताह को ये मनाया जाता है और इस वर्ष ये 26 मार्च को पड़ा है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी।
आपको इस प्रश्न पर बता दूं कि ऊर्जा संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए दुनिया भर में लोगों ने एक घंटे के लिए गैर जरूरी लाइट बंद करके 26 मार्च 2022 को साढ़े आठ बजे अर्थ आवर डे मनाया। आपको ध्यान रखना यहाँ पर रात्रि का बात किया जा रहा है, ठीक है। और अर्थ आवर प्रतिवर्ष मार्च के अंतिम शनिवार को मनाया जाता है, ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। इस वर्ष ये 26 मार्च को पड़ा था। और अर्थ आवर डे की यहाँ पे बात करें तो ये आंदोलन 2007 में सिडनी ऑस्ट्रेलिया में वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा एक प्रतीकात्मक घटना के रूप में शुरू हुआ था, यानी कि 2007 में ये पहली बार शुरू किया गया था। और भारत के दृष्टिकोण से देखें तो इसके तहत भारत में भी राष्ट्रपति भवन में लाइट बंद करके अर्थ आवर 2022 मनाया गया। हालांकि अर्थ आवर डे के बारे में डिटेल जानकारी हमने आपको सेपरेट तौर पर एक वीडियो में दिया था कुछ दिन पहले, आई होप कि आप उस वीडियो को देखे होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज के इस वीडियो के प्रश्न पे। तो आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्री द्वारा किस दिन को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। इसकी डिटेल जानकारी हमने आपको पिछले वीडियो में दिया है, बताइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। और जो लोग बिहार में आयोजित होने वाले किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में लगे हैं तो ये जनवरी 2022 वाला जो करंट अफेयर्स का मास्टर वीडियो चैनल पर अपलोड हुआ है, इसके अतिरिक्त फरवरी से संबंधित भी वीडियो अपलोड हुआ वन लाइनर फॉर्मेट में, ये सारे वीडियो को आप वहां पर देख सकते हैं। और साथ साथ BPSC Maker App पर जो हमारे तमाम मटेरियल उपलब्ध है उसका भी आप लोग भरपूर लाभ उठा सकते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में भाग लीजिए और यहाँ से अपनी तैयारी का सही तरीके से आकलन कीजिए। और भी कई सारे मटेरियल है जो कि यहाँ पर आपको मिलेंगे। और जो लोग अभी से अड़सठवीं बीपीएससी एग्जाम के बारे में सोच रहे हैं तो वो लोग भी यहाँ पर मेंबरशिप लेके हमारे सारे मटेरियल को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।